पानी पूरी ऐसी रेसिपी है जो सभी लोग को बहुत पसंद आती है, चाहे बच्चे हो या बूढ़े। आज पानी पूरी की पूरी बना के तैयार करेंगे, वो भी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। ये पूड़ियाँ मार्केट जैसी करारी और फुली फुली बन के तैयार होगी। हेलो एवरीवन, मैं हूँ अमृता, आप सभी लोग का Ghar ka Zaika में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। हाँ, पानी पूरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप सूजी का यूज़ किया है। अगर आपके पास बारीक वाला सूजी नहीं है तो इसे ग्राइंडिंग जार में डाल के थोड़ा सा पीस लें। यहाँ पे मैंने आधा कप मैदा के लिए दो टेबल स्पून मैदा लिया है और इसका डो बनाने के लिए एक चौथाई कप पानी लिया है। अगर, अगर आप इस मेजरमेंट से पानी पूरी की पूरी बनाएंगे तो कभी भी फेल नहीं होगी। यहाँ पे मैंने एक बोल लिया है जिसमें मैंने सूजी को डाल दिया है। अब इसमें मैंने दो चम्मच मैदा लिया था, उसे भी डाल दिया है। अब इन, इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पूड़ियों को बनाने के लिए आपको नहीं नमक डालने की ज़रूरत है, नहीं तेल। हम बिना तेल, बिना तेल की पूड़ियाँ बना के तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हम डो बना लेंगे। एक ही बार में पानी ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे तो हमारा डो अच्छे से बन के तैयार होगा। इसको अच्छे से मसलते हुए इसका सख्त डो बना लेंगे। इस डो के ऊपर थोड़ा सा पानी लगा के हम बीस मिनट के लिए इसको ढक के छोड़ देंगे। यहाँ पे मेरा थोड़ा सा पानी बच गया है, अगर बाद में मुझे ज़रूरत होगी तो इसका यूज़ कर लेंगे। अगर आपकी सूजी थोड़ी मोटी है तो इसे ज़्यादा भी पानी लग सकता है, ये डिपेंड करता है कि आपकी सूजी बारीक है या मोटी। बीस मिनट बाद चलिए डो को चेक कर लेते हैं। अब सूजी अच्छे से फूल जाने के कारण डो थोड़ा सख्त हो गया है। अब जो भी बचा हुआ पानी था उसे डाल के हम अच्छे से गूंद लेंगे। इस डो को एक मिनट के लिए अच्छे से मसल लेंगे। इस डो को जितना हम अच्छे से गूंदेंगे उतना ही हमारी पूड़ियाँ अच्छे बन के तैयार होगी। यहाँ पे मैंने आटे को दो भाग में कर लिया है। इस आटे का छोटा-छोटा पार्ट करके हम बॉल में डालते जाएंगे। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज की पूरी बनाई है। अब एक आटे का टुकड़ा लेंगे और दोनों हथेलियों के बीच में रख के इसे प्रेशर देते हुए गोल सा आकार दे देंगे।
जब भी पानी पूरी की आटे से बॉल बनाएँ तो इसे प्रेशर डालते हुए बनाएँ ताकि ये चिकना हो जाए। यहाँ पे मैंने एक बोरी ले ली है। पूड़ियाँ बेलने के बाद इसके ऊपर डालती जाऊँगी। इस पूड़ियों को बेलने के बाद आप प्लेट में ना डालें। अगर अगर आपके पास बोरियाँ नहीं हैं तो इसे आप कपड़े के ऊपर डाल सकते हैं। यहाँ पे एक आटे की लोई ले ली है और इसको चारों तरफ़ से अच्छे से बेल लेंगे। यहाँ पे मैंने दिखाया है इतना ही पतला आपको बेलना है। इसे ज़्यादा मोटा ना रखें और ना ही इसे ज़्यादा पतला करें। हमें सभी तरफ़ से हमें पूरियों को अच्छे से बेल लेना है। पूड़ियाँ बेलने के बाद इस बोरी के ऊपर एक एक करके रखते जाएँगे। इसी तरीके से मैंने सारी पूड़ियों को बेल के मैंने बोरी के ऊपर रख दिया है। पर सारी पूड़ियों को बेलने के बाद इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दें, फिर इसके बाद हम तेल में डालेंगे। तो हमें क्या करना है, अब पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं कि पूड़ी का ऊपर का पार्ट ड्राई हो चुका है, नीचे का पार्ट गीला है। जब भी इन पूड़ियों को हम तेल में डालेंगे तो जो जो गीला वाला पार्ट है वो नीचे रहना चाहिए और जो ड्राई वाला पार्ट है वो ऊपर रहना चाहिए। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल गर्म कर लिया है। गैस के फ्लेम को मैंने यहाँ पे हाई रखा है। जब भी पूड़ियाँ आप तलें तो तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, तभी हमारी पूड़ियाँ अच्छे से फूलेगी। अब एक एक करके हम इन सारी पूड़ियों को डाल तेल में एक एक करके इन सारी पूड़ियों को तेल में डालते जाएँगे। बस ये आपको ध्यान रखना है कि नीचे वाले पार्ट को नीचे रखना है और ऊपर वाले पार्ट को ऊपर रखना है, तब हमारी पूड़ियाँ अच्छे से फुली फुली बन के तैयार होगी। अब यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को स्लो कर दिया है। अब इन पूरियों के ऊपर स्पून से तेल डालते जाएं ताकि ये पूरियाँ अच्छे से करारी हो जाएं। अब इन सा, इन सारी पूरियों को हम स्लो फ्लेम पे अच्छे से तल लेंगे। इन पूरियों को अच्छे से अलट पलट के लिए चार मिनट के लिए पका लेंगे।
अब आप देख सकते हैं कि इन पूरियों में अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। अब इन पूरियों को हम तेल से बाहर निकाल लेंगे। इन पूरियों को मैंने एक स्ट्रेनर पे निकाला है। जो भी इसमें एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो नीचे गिर जाएगा। इसी तरीके से सारी पूरियों को एक एक करके हम तल लेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारी पूड़ियाँ कितनी फुली फुली बन के तैयार हुई है। ये पूड़ियाँ भी बन के तैयार हो गई है, इसे भी हम तेल से बाहर निकाल लेंगे। इसी तरह से मैंने सारी पूड़ियों को तल के तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कि कितनी फुली फुली ये पूड़ियाँ बन के तैयार हुई है। यहाँ पे मैंने आधा कप सूजी से तैंतालीस पूड़ियाँ बना के तैयार की हैं, जिसमें मैं, जिसमें से तीन पूड़ियाँ मेरी नहीं फूली थी। आप देख सकते हैं कि पूड़ी।